Welcome students, class twelfth के टारगेट 100 आउट ऑफ 100 के इस शानदार video में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कि किस तरीके से आप शानदार प्लानिंग करके और साथ में हार्ड वर्क के साथ में कैसे आप सक्सेस हासिल कर सकते हैं, कैसे आप सफलता हासिल कर सकते हैं। आज हम आपको वो सारी चीज़ें बताने जा रहे हैं जिससे अगर आप इस video को लास्ट तक पूरा देखते हैं और अगर ध्यान से समझते हैं तो आपके इस जो आपका exam होने जा रहा है इसमें फुल मार्क्स आने जा रहे हैं, ये पक्का मान लीजिए आप। बस आपको एक स्ट्रेटेजी, एक प्लानिंग बनानी होगी, एक योजना बनानी होगी और साथ ही जो मैं आपको समझा रहा हूँ उस तरीके से आपको आपका जो भी कोर्स दिया हुआ है, जो सिलेबस दिया हुआ है, जो आपके पैटर्न दिया हुआ है, जो आपके मॉडल पेपर्स दिए हैं, सैम्पल पेपर्स बोर्ड ने जारी किए हैं, उनके अनुसार आपको कैसे पढ़ाई करनी है, कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, हर चीज़ का आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। यानी आपके लिए बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट video है। एक निश्चित लिमिट में आपको निश्चित दिनों में कैसे सफलता हासिल करनी है। अगर आज तक भी आप जीरो हैं तब भी आप हीरो बन सकते हैं। बस इस चीज़ को ध्यान से समझिए। आइए सबसे पहले देखते हैं आपके जो यहाँ पर सिलेबस है, जो कोर्स आपके लिए बोर्ड ने दिया हुआ है। आपके जो Flamingo बुक चलती है उसके मैंने यहाँ चैप्टर्स लिखे हुए हैं, समझेंगे इनको। साथ ही आपके जो विस्टास बुक है इसको भी समझेंगे। साथ ही आपके writing part, reading part, grammar part, सारी चीज़ें किस में से क्या आने जा रहा है और किसको कैसे पढ़ना है और क्या पढ़ना है, सारी चीज़ें ध्यान से समझिए। सबसे पहले आप देखिए Flamingo। अब आपके Flamingo में यहाँ पर टोटल 8 चैप्टर्स दिए हुए हैं, the last lesson first chapter से लेकर गोइंग प्लेसेस तक। और साथ ही आपके यहाँ पर ये आपके 6 पोएम्स दी हुई हैं आपकी जो पोएट्री पार्ट है उसमें। आपका जो टोटल जो मार्क्स वेटेज दिया हुआ है, अंक भार दिया हुआ है इस बुक को, वो दिया हुआ है टोटल 28 मार्क्स का। लेकिन यहाँ पर ध्यान से समझिए, इतने सारे चैप्टर्स हैं, यूँ मान लीजिए आपके जो Flamingo पार्ट का जो इधर प्रोज चैप्टर, जो प्रोज के प्रोज का पार्ट है जिसमें आपके टेक्स्ट दिया हुआ है, यानी कि चैप्टर्स दिए हुए हैं, वो आपके 8 हैं। और काफ़ी ज़्यादा कुछ कुछ चैप्टर तो आपके काफ़ी लेंथ है, काफ़ी लंबे हैं और उनको पढ़ने का मतलब है आपको काफ़ी 2-4 दिन तो कम से कम उनको अगर हम कहीं जाते हैं पढ़ने के लिए तो उसमें लगता है, ये पक्का मान लीजिए। अगर हम ऑनलाइन video देखते हैं तो वहाँ कम टाइम लगता है, बाकी कहीं जाते हैं तो टाइम लगता है, यानी काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग चैप्टर्स हैं। अब बात करते हैं कि इनको कैसे पढ़ना है और पोएट्री को कैसे पढ़ना है। 28 मार्क्स में से 28 मार्क्स हमें कैसे लेने हैं, ध्यान से समझिए। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि 28 मार्क्स से हम इनको डिवाइड कर लेते हैं।
आपके 28 मार्क्स हैं, इसमें से आपके एक जो आपके फायदे की चीज़ है वो है कि इसमें 6 मार्क्स का आपके सीन पैसेज दिया जाएगा, यानी कि ये आपका जो इधर प्रोज के जो चैप्टर्स हैं उनमें से किसी भी चैप्टर से आपके 6 मार्क्स का एक सीन पैसेज दिया जाएगा। लेकिन वहाँ पर भी ध्यान देना है, वहाँ पर भी आपको वो मार्क्स जो लास्ट के दो आपके क्वेश्चन दिए जाते हैं सिमिलर वर्ड वाले या फिर अपोजिट वाले, फाइंड आउट द वर्ड वाले, उनको ध्यान से समझना है। अब हम देखते हैं 6 नंबर तो ये हो गया आपके 6 मार्क्स, लेकिन आपके यहाँ पर अब ये निकालने के बाद आप 22 मार्क्स के क्वेश्चंस रह गए। ठीक है, ध्यान से समझना, 6 मार्क्स का हमने पैसेज हटा दिया, इसको तो याद करना ही नहीं है, ये तो आपको वहाँ सोल्व करना है जो कि हर बच्चा पैसेज में लगभग कर देता है। अब 22 मार्क्स है लेकिन 8 चैप्टर हैं, ध्यान देना 8 चैप्टर से इधर इस पार्ट में, और उसके लिए मात्र आपके कितने मार्क्स दिए हुए हैं, 8 मार्क्स। ये बड़ी सोचने वाली बात है कि इतने ज़्यादा आपके लगभग ये जो आपके 6 पोएम से पीछे के 5 7 8 या 10 पेज होंगे उनमें कंप्लीट हो गई, और इतनी मोटी किताब के लिए आपको मात्र 8 मार्क्स दिए हुए हैं। और ये जो आपका पोएट्री पार्ट है इसके लिए 14 मार्क्स दिए हुए हैं। आप मॉडल पेपर सैंपल पेपर जाकर देख लीजिए, एक्सप्लेनेशन दी हुई है 6 मार्क्स की तो, और साथ ही आपके 8 मार्क्स के क्वेश्चन दिए हुए हैं जिनमें से 4 मार्क्स का तो एक आपके long answer type word limit 80 है, और 2 क्वेश्चन आपके 2 2 मार्क्स के हैं जिनकी वर्ड लिमिट 20 टू 25 मार्क्स दी हुई है। अब यहाँ पर आप देखिए हमें कौन से पार्ट में मेहनत करनी है, यानी कम मेहनत में ज़्यादा मार्क्स कहाँ पर मिल रहे हैं, आप स्वयं देख लीजिए। मात्र इतनी सी पोएम्स पढ़कर, जो छोटी छोटी पोएम्स है, एक दो पोएम्स इसमें थोड़ी लॉन्ग है, बाकी उनका भी कोई इतना टेंशन वाली बात नहीं, उनको हमने शानदार तरीके से एक्सप्लेन किया हुआ है, उनकी एक्सप्लेनेशन बनाई हुई है। यानी 6 मार्क्स तो हमारे ये आ जाएंगे। अगर मान लीजिए हर स्टेंजा के अलग अलग याद नहीं भी हो रही है तब भी हमने आपके लिए इसके कॉमन एक्सप्लेनेशन के वीडियोस बनाए हुए हैं। यानी ये तो पक्का हो गया कि ये 6 मार्क्स हर स्टूडेंट की जेब में अभी से आ गए, अगर वो और कुछ भी याद नहीं करता है, कॉमन एक्सप्लेनेशन भी याद कर लेता है, तो 6 मार्क्स तो ये हो गए। ध्यान देना, इसमें कोई दिक्कत नहीं, कॉमन एक्सप्लेनेशन हम पोएम के हम कर लें, कोई सा भी दे दे, कम से कम वो तो आ रहा है। साथ ही आपकी एक और मैं चीज़ बताऊं, ध्यान से समझना, 6 मार्क्स के अलावा एक क्वेश्चन अधिकतर अधिकतर मोस्टली हर साल एक question message theme central idea इसमें से जरूर पूछा जाता है, और वो मैसेज थीम सेंट्रल आइडिया का हमारा जो आंसर है वो भी इस कॉमन एक्सप्लेनेशन से क्लियर हो रहा है। यानी ये दो चार में से 2 अंक जो आपके 20 टू 25 मार्क्स का पूछा जाएगा उधर से, या फिर 4 मार्क्स का पूछा जाएगा, तो 4 अंक हमारे इधर और प्लस हो रहे हैं। यानी ये 10 कॉमन एक्सप्लेनेशन याद करने से हो रहे हैं हमें।
और अगर आपको इसका विस्तार से याद करना है तो इसकी जो अलग-अलग स्टेंजा वाइज हमने बनाई हुई है कॉमन एक्सप्लेनेशन के अलावा, उनको पढ़ लीजिए। और मात्र आपके इतनी सी छः पोएम दी हुई है। हो सकता है अलग-अलग बोर्ड में कोई पोएम हटा भी दी गई हो, लेकिन मैंने एनसीईआरटी के हिसाब से जो आपके सिक्स पोएम्स दी हुई है टोटल बताइए फोर्टीन मार्क्स आपके इधर से आएंगे, यानी इधर आपको मेहनत कम करनी है, मार्क्स का खजाना है, ध्यान देना। इधर फोर मार्क्स का एट्टी वर्ड्स में दिया हुआ है, ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव मार्क्स का, जिसमें से आपके थीम में से सेंट्रल आइडिया का और एक क्वेश्चन और पूछा जाएगा। चार और चार आठ और छः चौदह अंक आपके टोटल हो गए, यानी कि फोर्टीन मार्क्स। अब आगे बढ़ते हैं हम, सीन पैसेज मैंने बता दिया। अब इधर आते हैं आपकी जो एट चैप्टर्स दी हुई हैं। अब यहाँ पर ध्यान देना, होता क्या है कि आपको पता होगा कोविड नाइन्टीन की वजह से हर साल पिछले साल दो साल से कोर्स को काफ़ी रिड्यूस किया गया था, घटाया गया था, तो उनमें से कुछ चैप्टर्स आपके पिछले साल नहीं थे। जाहिर सी बात है एग्जामिनर उस जगह पर जाएगा जहां पर कि अभी क्वेश्चन पूछा ही नहीं गया, यानी पिछले ईयर्स में जो चैप्टर्स नहीं थे और इस बार हैं। और आपको पता है आपके जो यहाँ पर चैप्टर्स है, जैसे ये चैप्टर बहुत सी जगह पर हटाया हुआ था, ये चैप्टर से लेंथ थे, थोड़े टफ थे, तो ये हटाए हुए थे। तो ये जो शुरुआती चैप्टर्स थे तीन चार पाँच, इनमें से क्वेश्चंस बहुत सी बार उसने दिए हैं, लेकिन वो इस बार पीछे भी जाएगा, यानी इनमें से भी क्वेश्चन पुटअप होने की, पूछने की संभावना बढ़ चुकी है। इनमें से क्वेश्चन पूछा जा सकता है इन चैप्टर्स में से। और एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, ध्यान से समझना हर चीज़ को, कि इन जो भी जितने भी चैप्टर्स होते हैं, ये चाहे ये जितने भी चैप्टर्स हैं, इनमें से ये एक क्वेश्चन जो लॉन्ग आंसर टाइप में जाता है ना, वो एक क्वेश्चन होता है कैरेक्टर स्केच वाला। यानी कि आपको मिस्टर हेमल है, मिस्टर हेमल का मान लीजिए पिछले साल निकल गया तो नहीं आएगा, अगर नहीं निकला है तो मिस्टर हेमल लोस्ट स्प्रिंग में आपको पता है लोस्ट स्प्रिंग में साहिब है मुकेश है, दोनों हैं, इनमें से इनमें डिफरेंस भी पूछ सकता है, इनमें अंतर क्या है, और इनको सिंगल सिंगल भी पूछ सकता है। बाकी ज़्यादा संभावना क्या है इनमें डिफरेंस पूछने की। डीप वाटर में आपको पता है कैरेक्टर नहीं पूछ कर इसमें से जो विलियम डगलस है उसने किस प्रकार जो पानी का भय था उसे दूर किया, या पानी के भय की वजह से वो किस तरीके से बहुत परेशान था, या इंस्ट्रक्टर ने बिट बाय बिट उसे कैसे परफेक्ट स्विमर बनाया, इस तरीका का क्वेश्चन इसमें से इस तरीके का पूछा जा सकता है। अब द रेड ट्रैप में चलते हैं। लॉन्ग आंसर की बात करें तो यहाँ पर द पेडलर है, आयरन मास्टर, एडला है, तीन कैरेक्टर मैंने इन तीनों को तैयार कर लीजिए। तीनों के मैंने अलग-अलग video बनाए हुए हैं। इंडिगो में से आपको देख लीजिए, गांधी जी का जो चंपारण आंदोलन है उससे रिलेटेड क्वेश्चन है, जो एक ही याद करना है, कॉमन बनाया हुआ है। इंडिगो में गांधी जी का क्या योगदान था, कई सारे क्वेश्चन का एक, और साथ ही इसमें एक और क्वेश्चन है जो गांधी जी ने चंपारण के किसानों के लिए जो उनकी सोशल और इकोनॉमिक जो कंडीशन थी उसको कैसे उन्होंने इम्प्रूव किया, कैसे सुधार किया, उसका अलग क्वेश्चन है। यानी इसमें से दो क्वेश्चन मोस्ट है। पोइट्स एंड पेनकेक्स में चलते हैं हम, तो यहाँ पर ऑफिस बॉय है, सुब्बू है, तो यहाँ पर आप सुब्बू को विशेष रूप से ध्यान में लेकर उसको याद करें। सुब्बू का कोटमंगलम, सुब्बू का कैरेक्टर स्केच बनता है इस चैप्टर में से, यानी अथवा में डिमांड करता है। अगर इधर से एक दिया तो, क्योंकि आपको मैं एक साइकोलॉजी बताना चाहता हूँ कि जब कोई एक लेंथी क्वेश्चन, बड़ा क्वेश्चन बुक के शुरुआती चैप्टर से दिया जाता है तो मोस्टली एग्जामिनर एक चैप्टर पीछे तक चला जाता है और वहाँ से उसको अथवा में ले लेता है। मान लीजिए इधर से नहीं आया तो फिर पोएट्स एंड पेनकेक्स में सुब्बू और आपके जो ऑफिस बॉय हैं और इसके अलावा जो आपका लीगल एडवाइज़र है उनसे रिलेटेड आपके क्वेश्चन, जो लॉयर था, वकील था वो, और एक और चीज़ जेमिनी स्टूडियोज में एम आर ए, जो एम आर ए था मोरल रीअर्मामेंट आर्मी, उससे रिलेटेड और उसके द्वारा जो प्लेज प्रेजेंट किए गए थे वो, और वहाँ पर जो हर वो स्टीफन स्पेंडर आया था, जो पोइट आया था, उसका आगमन कैसे एक मिस्ट्री था। इन चीज़ों से रिलेटेड शॉर्ट और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस बनते हैं, विशेष तैयार कीजिए। द इंटरव्यू में से पॉजिटिव क्या व्यूज है इंटरव्यू को लेकर, नेगेटिव क्या है, और साथ ही अम्बर्टो इको से related the name of the rose जो उसने नोवेल लिखा था उसकी सफलता का राज क्या था, और अम्बर्टो इको को विशेष तैयार कीजिए और इंटरव्यू के पॉजिटिव और नेगेटिव व्यूज को विशेष तैयार कर लीजिए। गोइंग प्लेसेज में मैंने आपको बताया सोफी इसका मेन कैरेक्टर है, और सोफी के अलावा वो जॉब को कैसे अपनी फैंटेसी में शामिल कर लेती है और जेएनसी को अपनी सीक्रेट शेयर क्यों नहीं करती। सोफी से रिलेटेड क्वेश्चन कैरेक्टर स्केच में पूछा जाए तो सोफी का कैरेक्टर स्केच इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और फिर पोएट्री में मैंने आपको बताया, ये जो आपको ये एक्सप्लेनेशन याद करोगे साथ ही साथ इसके सारे क्वेश्चन आंसर याद हो जाएंगे। मेन चीज़ क्या ध्यान में रखनी है, theme, message, central idea and elementary. ये जो माय मदर एट सिक्सटी सिक्स है इसमें से दो तीन चार क्वेश्चन बनते हैं, आपके विशेष ध्यान में देना। माँ की कंडीशन देखो, देखकर मदर को कैसा लगा या उसका चाइल्डहुड फियर क्या था, जो निकलते हुए पेड़ है उन्हें क्यों देखती है, यानी भागते हुए बच्चों को क्यों देखती है। और लास्ट का जो पैराग्राफ है वो डिपार्ट होने का और मदर का जो मून से कंपैरिजन, छोटे छोटे क्वेश्चन आंसर हैं वो हैं। बाकी लॉन्ग आंसर में लेने के लिए उसके पास में जो क्वेश्चन बन रहे हैं वो है elementary school classroom in slum, यानी कि इसमें से वो क्वेश्चन बन रहा है कि किस कंडीशन में बच्चे रह रहे हैं और कवि उनके लिए क्या चाहता है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
इसमें से आपके मैसेज, थीम, सेंट्रल आइडिया भी बनता है। विशेष ध्यान रखना, हर चीज़ को नोट कर लेना, ये आपको पेपर में मिलने की पूरी संभावना है। कीपिंग क्वाइट में आपको देख लीजिए थीम, मैसेज, सेंट्रल आइडिया आएगा, इसमें से संभावना प्रबल है अ थिंग ऑफ ब्यूटी और यहाँ से भी आपके। और कीपिंग क्वाइट का मतलब है कवि हमें शांत रहने के लिए क्या कहता है, शांत रहने से क्या बेनिफिट होंगे, ये क्वेश्चन ज़्यादा दावे करते हैं। अ थिंग ऑफ ब्यूटी में आपको पूछा जा सकता है, जो कवि ने जितने भी थिंग्स ऑफ ब्यूटी मेंशन किए उन्हें बताइए, और अ थिंग ऑफ ब्यूटी हमें किस प्रकार प्रेरणा देती है, ये विशेष मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और रोड साइड स्टैंड में जो विलेजर्स हैं, गांव के लोग जो वहाँ पर अपनी शॉप लगाकर बैठे हुए हैं, उनकी पीड़ा क्या है, उनकी स्थिति क्या है, कवि चाहता क्या है उनके लिए, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यानी कि यहाँ भी उनकी स्थिति बहुत बुरी है और कवि उनको डेवलपमेंट चाहता है, वो चाहता है कि उनके लिए भी कुछ किया जाए, विशेष ध्यान दें। और ये स्थिति इसमें बच्चों की है, वो भी बहुत बुरी स्थिति में रह रहे हैं, वहाँ भी कवि उनके उत्थान की, उनके डेवलपमेंट की बात करता है। यानी इन दोनों में से सेम टाइप क्वेश्चन बन रहा है, क्योंकि वहाँ बच्चे बुरी स्थिति में रह रहे हैं और कवि उनके उत्थान की बात कर रहा है, कैसी स्थिति में रह रहे हैं वो आपको वर्णन करना है। जो भी वहाँ पर डोनेशंस लगे हुए हैं वो बुरे क्यों हैं, और यहाँ पर भी रोड साइड स्टैंड पर उस स्टैंड ओनर की पीड़ा, उसका पेन और क्या चाहता है कवि उनके लिए। आंट जेनिफर टाइगर में से कैरेक्टर स्केच, आंट जेनिफर का जो कैरेक्टर है वो उसके बनाए हुए टाइगर से किस प्रकार अपोजिट है, कवि यहाँ पर क्या चाहता है। और महिलाओं से रिलेटेड भी यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कवि महिलाओं के लिए क्या चाहता है, कैसे उनके लिए आज के युग में ये जो उसका हस्बैंड होता है उन्हें ट्रीट करता है, इसे नहीं करना चाहिए, इससे रिलेटेड। अब आगे बढ़ते हैं विस्टाज में। द थर्ड लेवल है, टिपिकल चैप्टर है, जहाँ पर आपको पता है चार्ली और उसका जो फ्रेंड होता है, उसका जो मित्र होता है मनोचिकित्सक सेम, उससे रिलेटेड थर्ड लेवल पर क्यों गया, थर्ड लेवल क्यों एग्जिस्ट करता है, थर्ड लेवल पर लोग क्यों जाना चाहते हैं, विशेष ध्यान देना। थर्ड लेवल में से थर्ड लेवल को का चार्ली के लिए या लोगों के लिए बचाव का माध्यम क्यों बनाया गया है, लोग चिंता इन चीज़ों से मुक्त होने के लिए, यानी कि थर्ड लेवल से रिलेटेड। The tiger king आपका सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है इधर से देखा जाए तो, और द tiger king में से कई सारे क्वेश्चन हैं, लेकिन इसमें से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो हैं आपके बाघ राजा ने क्या प्रतिज्ञा ली थी और किस प्रकार उसने उसके मिशन को आगे बढ़ाया और कैसे सौवां टाइगर, हंड्रेड टाइगर मारा गया, सौवां टाइगर राजा की हत्या का कारण कैसे बना, जो एस्ट्रोलॉजर्स थे उनकी प्रेडिक्शन थी कैसे प्रूव हुई, ट्रू सच कैसे साबित हुई, लॉन्ग आंसर टाइप में ये बनता है। छोटे छोटे में कई सारे क्वेश्चंस बनते हैं, जैसे उसने उस लड़की से शादी क्यों की जहाँ पर कि ज़्यादा बाघों की संख्या थी, या उसने what did the tiger king do to complete the remaining number of the tigers, और वो एक जो अंग्रेज अधिकारी आया था उससे राजा ने मना कर दिया था, तो कैसे वो उसका सिंहासन गंवा देता, सौवें बाघ का इंतजाम कैसे हुआ, इस तरीके के question. Journey to the end of the earth में ग्लोबल वार्मिंग और साथ ही स्टूडेंट्स ऑन आइस प्रोग्राम, विशेष ध्यान देना स्टूडेंट्स ऑन आइस प्रोग्राम पर। The enemy में सदाओ का कैरेक्टर स्केच, हाना का कैरेक्टर स्केच और जनरल ने सदाओ को ट्रुप्स के साथ क्यों नहीं जाने दिया, जनरल का क्या योगदान था, विशेष ध्यान देना। इसको क्वेश्चन को कैसे भी घुमाकर पूछा जा सकता है। सदाओ ने उसे क्यों नहीं मारा, उसकी कैसे मदद की, छोटे में पूछा जा सकता है नौकर उसे छोड़कर सदाओ को छोड़कर क्यों चले गए और बाद में वापस लौट कर कैसे आ गए, इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन बनते हैं। Should wizard Hit Mommy में आपको पता है कि जो है वो जो का कैरेक्टर पूछा जा सकता है, जो कैसी थी, वो क्यों चाहती थी कि उसकी विजार्ड है उसकी मम्मी को हिट करे, किसकी, यहाँ पर जो रोजर स्कंक था उसकी मम्मी को, और साथ इसमें से रोजर स्कंक में कैसी स्मेल आती थी और जब स्मेल आती थी तो उसके साथ खेलने वाले क्यों भाग जाते थे, या वो कहाँ जाता है, कैसे उसको विजर्ड अच्छी रोजेज की स्मेल में बदल देता है। और मोस्ट इम्पोर्टेंट ध्यान से सुनना कि उसकी मदर क्यों चाहती थी कि रोजर स्कंक में ओरिजिनल स्मेल बन नहीं रहे, या उसकी माँ विजर्ड के पास उसे लेकर क्यों गई है, इससे रिलेटेड है। On the face of it में आपको पता है डेरी और मिस्टर लेम्स का विशेष रूप से इसमें क्वेश्चन बनता है। मिस्टर लेम का कैरेक्टर स्केच पूछा जा सकता है, या फिर मिस्टर लेम ने किस प्रकार डेरी के अंदर पॉजिटिव पॉजिटिविटी भर दी, कैसे उसके विचारों को, जीवन के प्रति उसके जो व्यूज है, दृष्टिकोण है, उसको कैसे पॉजिटिव की तरफ ला दिया विशेष रूप से। इवांस ट्राइजेन ओ लेवल काफ़ी लेंथी चैप्टर है इवांस वाला पूरा, लेकिन आपको इसमें से है कि इवांस ने किस तरीके से वहाँ के जो प्रिजन स्टाफ था उसको मूर्ख बनाया और कैसे वहाँ से भाग छूटा, ये विशेष रूप से इवांस का कैरेक्टर स्केच मोस्ट इंपॉर्टेंट एक video बनाया हुआ है, उसे आप जरूर देखें। मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड में से लॉन्ग तो संभावना कम है, लेकिन हाँ इसको वो पूछ सकता है आपके जिटकलासा और बामा दोनों चैप्टर्स को मिलाकर पूछ सकता है कि कैसे यहाँ पर ये दोनों लड़कियाँ हैं वो अपने साथ में अपमान को वहाँ पर सहन करती है, आप क्या करना चाहेंगे इस बारे में इससे आपसे भी पूछा जा सकता है कि आप अपने विचार प्रकट कीजिए। Cutting off my long hair और we too are human being, साथ ही जिटकलासा के जो परंपरा थी घर परिवार में क्या थी, बालों को काटना बुरा क्यों समझा जाता था, वो क्यों नहीं चाहती थी कि उसके बाल काटे जाएं, और बामा ने उसके बाद अन्नन ने जब उसको सलाह दी तो क्या प्रतिक्रिया की, बामा किस तरीके से आगे बढ़ी, क्या उसने शपथ ली, कैसे उसे सफलता मिली, क्या सोशल इनजस्टिस उसने पेश किया, सोशल इनजस्टिस से रिलेटेड अनटचेबिलिटी से अनटचेबिलिटी छुआछूत से रिलेटेड इसमें क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये तो हो गया आपकी बुक्स। अब आगे बढ़ते हैं राइटिंग पार्ट में। यहाँ बिल्कुल भी टेंशन नहीं है, सबसे शानदार है business letter, official letter, letter to the editor, यानी यहाँ हमें मार्क्स पक्के मिलने हैं और सिक्स मार्क्स से पक्के मिलने हैं, सारे कॉमन बनाए हुए हैं। और अगर जो बच्चा थोड़ा सा भी लिखना जानता है, जो पर्टिकुलर जो सब्जेक्ट आया है दो तीन लाइन आप उसके बारे में भी जरूर लिख दें, नहीं तो मैंने कॉमन आंसर तो बनाया हुआ है, कॉमन लेटर्स, तो यहाँ पर आपको सिक्स मार्क्स मिलेंगे। जो भी टॉपिक दिए हुए हैं उनके लास्ट में आप बाय EnglishGuruMaheshSharma लगा लीजिए, पक्का याद हो जाएंगे। अभी से याद करके रख लीजिए, एग्जाम तक भले आप इसको दस बार लिखे, बीस बार लिखे, प्रैक्टिस जरूर कीजिए। रिपोर्ट राइटिंग में मैंने आपको बताया है कि रिपोर्ट राइटिंग बिल्कुल टफ नहीं है। ज़्यादातर रिपोर्ट स्कूल प्रोग्राम या फिर कोई इवेंट, कोई एक्सीडेंट, इनसे रिलेटेड होती है। सबके मैंने दस का एक के नाम से वीडियोस बनाए हुए हैं, यानी कि कोई सा भी स्कूल प्रोग्राम आ जाए उसका मैंने एक अलग से कॉमन बनाया हुआ है। कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई क्वारल हो गया, हाउस ऑन फायर हो गया, शॉप ऑन फायर हो गई, कोई भी ऐसी दुर्घटना होगी उससे भी रिलेटेड मैंने कॉमन बनाई हुई। आप चाहें तो इनको अलग-अलग भी याद कर सकते हैं अगर आपकी कैपेसिटी है और बिल्कुल टाइम नहीं है इतना सा, तो फिर कॉमन वाली याद कर लीजिए। साथ ही blood donation camp, free eye operation camp, exhibition camp होता है जहाँ पर एग्जीबिशन लगती है फ्लावर्स की, बुक्स की, इनकी वो, और बाकी मेनली स्कूल प्रोग्राम, साथ ही जो भी एक्सीडेंट होते हैं उस प्रकार के। एडवर्टाइज सेक्शन में आगे बढ़ते हैं। फोर मार्क्स का है तो एडवर्टाइजमेंट में आपको कोई चीज़ टू लेट किराए पर देनी है, बेचनी है, खरीदनी है, जो भी ये सबका मैंने एक ही video बनाया हुआ है, उससे आप चारों बना देंगे। Advertisement by EnglishGuruMaheshSharma search कीजिए और इसमें मैट्रिमोनियल्स दिया हुआ है, ब्राइड वांटेड, ग्रूम वांटेड, यानी दुल्हन चाहिए, दूल्हा चाहिए, कॉमन बनाया हुआ है, शानदार। एक याद कर लीजिए, इनको तैयारी कर लीजिए पक्के, कोई सा भी आ जाए आप लिख देंगे। नोटिस राइटिंग का मैंने बहुत शानदार बनाया हुआ है, कॉमन video है, यानी आपको बस एक video समझना है, आप बना देंगे, कोई सा भी टॉपिक आ जाए ध्यान से समझ लेना। नोटिस राइटिंग या नोटिस कैसे लिखते हैं by EnglishGuruMaheshSharma. Accepting and declining invitation का भी कोई दिक्कत नहीं है, एक video आपको समझना है, एक बार समझना है, बाकी ऐसा नहीं कि पचास क्वेश्चन याद करने, एक बार समझ लेना। ट्रिक है, क्वेश्चन में से जो नाम पते दे वो लिखना है, लिख के आओगे पक्का फोर मार्क्स आएंगे, आपको अभी से तैयार करके रख लीजिए। और ये फोर और अगेंस्ट का टॉपिक दिया हुआ है, ये अथवा में आएगा इनमें से, क्योंकि कोई भी टॉपिक दे दीजिए, दे दिया, मान लीजिए नीड ऑफ प्रेयर, यानी प्रार्थना की आवश्यकता, अब आपको प्रेयर के पॉजिटिव में फोर में लिखना है, यानी कि प्रार्थना अच्छी होती है, ये इससे मन आत्मा को सुकून मिलता है ये वो, और बाद में ये वेस्ट ऑफ टाइम है, समय की बर्बादी है, आज साइंस का युग है, ऐसे उसके विरुद्ध में लिखना है तो ये ही आएगा। तो आप मेरे हिसाब से इन चीज़ों को ऊपर वाली जो कॉमन है इनको ज़्यादा अच्छे से तैयार करें, क्योंकि क्या पता ये कोई सा टॉपिक आ जाए, हमें वो आता है या नहीं आता है, लेकिन ये तो पक्के आते हैं, लिख कर आएंगे हमारे पास, तैयार रहेंगे। तो जो आपके ये पैसेज वाला है यहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको मार्क्स मिलते हैं, जो आप जानते हो छः मार्क्स का, तो ये अभी हमने यहाँ समझा था Flamingo बुक का, और ये आपके नाइन प्लस सिक्स यानी टोटल फिफ्टीन मार्क्स के आपके जो पैसेज दिए हुए हैं, यहाँ पर आपको खूब खजाना है अंक का। बस यहाँ पर थ्री मार्क्स के आपके वो जो मैंने बताया मीनिंग्स ढूंढने वाले, जहाँ बच्चों को परेशानी आती है, इन सब का सोल्यूशन का मैंने video बनाया हुआ है। Unseen passage को कैसे सॉल्व करते हैं बाय EnglishGuruMaheshSharma, वहाँ समझाया हुआ है कि मीनिंग्स को भी कैसे हम सर्च कर लेते हैं। उस tricks वाले video को आप ज़रूर देखिए और जितनी हो सके प्रैक्टिस कीजिए और आप यहाँ पर बहुत अच्छे अंक लेकर आ सकते हैं। ग्रामर में चलते हैं, clauses, synthesis, phrasal verb, preposition. अब इतना टाइम नहीं है अगर किसी के पास कि इनके पूरा दस दस आठ आठ दिन के या अलग अलग video को पूरा देखकर याद करें तो कोई दिक्कत नहीं है। मैंने चारों की इनकी tricks बनाई हुई है, यानी कि आप clauses tricks, synthesis tricks, phrasal verbs tricks, preposition tricks, इनको देख लीजिए। Phrasal verbs को ज़्यादा बढ़िया होगा कि आपके जितने भी Phrasal verbs दी हुई है एक बार उनको देख लें कि टर्न आउट का मतलब क्या होता है और ब्रेक आउट का मतलब क्या होता है, एक बार उनके मीनिंग्स ज़रूर देख लें ताकि आपको जब क्वेश्चन में दिया जाए तो वहाँ पर आप अच्छे से मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं। इन सब की tricks दी हुई है और ये मैंने आपके लिए पूरा का पूरा शानदार तरीका बताया है। फिर भी आपको किसी भी प्रकार की क्वेरीज है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिए, जहाँ तक होगा मैं उसका आपको सोल्यूशन प्रदान करूँगा, देने की कोशिश करूँगा। इस video को अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर शेयर कीजिए और प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और अपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए स्टूडेंट्स। Thank you.